So students, lecture number second आप सभी का है चैप्टर नंबर थर्ड कंप्यूटर में Class 10th। तो इसमें आइए आगे के टॉपिक्स को पढ़ेंगे। पिछले क्लास में, क्लास फर्स्ट जो यहाँ पे हुआ था उसमें आपको पढ़ाया गया था कंप्यूटर नेटवर्क के बारे में, what is computer network, definitions, introduction and two types के कंप्यूटर नेटवर्क्स होते थे, उनको आपको डिटेल में समझाया गया। तो अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स अभी देख लो, प्लेलिस्ट को भी चेक कर लो, वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो अब चलते हैं आगे। आगे हमारा है नेक्स्ट टॉपिक कम नेटवर्किंग के लाभ। हमने पहले लेक्चर में पढ़ा था कंप्यूटर नेटवर्क, तो नेटवर्क समझ में आ गया क्या होता है। अब आइए देखते हैं नेटवर्किंग के क्या-क्या बेनिफिट होते हैं, क्यों नेटवर्किंग इम्पोर्टेंट है, क्यों नेटवर्किंग ज़रूरी है, नेटवर्किंग के थ्रू हमें क्या-क्या प्रॉफिट्स होते हैं। तो देखो सबसे पहले नेटवर्किंग के लाभ। तो देखो नेटवर्किंग का जो इम्पोर्टेंट क्या-क्या यूज़फुल है, उसमें फर्स्ट नंबर हमारा यूज़ है संसाधनों का साझा करना। इंग्लिश में इसको बोलते हैं शेयरिंग ऑफ रिसोर्स। ठीक है, तो देखो कंप्यूटर नेटवर्क का यूज़ करके हम कैसे रिसोर्स को शेयर करते हैं उसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो देखो नेटवर्क के किसी भी कंप्यूटर से जुड़े हुए संसाधन का उपयोग नेटवर्क के अन्य कंप्यूटर पर कार्यरत करते हुए कर सकते हैं। उदाहरण के लिए यदि किसी कंप्यूटर के साथ लेजर प्रिंटर जुड़ा हुआ है तो नेटवर्क के अन्य कंप्यूटरों से उस प्रिंटर द्वारा कोई भी डेटा प्रिंट किया जा सकता है। तो देखो इसका मतलब क्या होता है, नेट संसाधनों का साझा करना नेटवर्किंग के थ्रू। तो देखो जैसे मान लो यहाँ पे रिसोर्स, शेयरिंग ऑफ रिसोर्सेस, जैसे हमारे कंप्यूटर से कोई भी, या फिर मान लो आपके पास जो है पांच कंप्यूटर है, ठीक है, पांच लैपटॉप है और आपके पास एक प्रिंटर है। ठीक है, अब हमारे पास जो ये पांच, चलो मान लो अभी तीन एग्जांपल में लेता हूँ, तीन यहाँ पे हमारे पास कंप्यूटर है और एक हमारे पास प्रिंटर है। ठीक है, इसको प्रिंटर मान लो, और ये कंप्यूटर, ये जो प्रिंटर है वो सभी कंप्यूटर के साथ जुड़ा हुआ है। तो अब देखो नेटवर्क के थ्रू हमको ये प्रॉफिट हो गया कि अब चाहे तो इस प्रिंटर पे जो बैठ, इस कंप्यूटर पे जो बैठा हुआ है वो अपना प्रिंट यहाँ पे कर सकता है, यहाँ से निकल जाएगा उसका जो भी रहेगा डॉक्यूमेंट। मैं चाहूँ तो इस कंप्यूटर के थ्रू अगर कोई भी डॉक्यूमेंट प्रिंट करूँ तो यहाँ पे निकल जाएगा, या फिर मैं फर्स्ट वाले से चाहूँ तो वो निकाल सकता हूँ इजली। तो नेटवर्किंग का यही लाभ हुआ कि हम किसी भी कंप्यूटर के थ्रू अगर आपस में जुड़ा हुआ है तो किसी भी कंप्यूटर के थ्रू हम चाहें तो हम अपना कार्य इजली कर सकते हैं। सेकेंड नंबर पॉइंट है हमारा डाटा का तीव्र संप्रेषण। इसको समझते हैं इंग्लिश में speedy transmission of data. Data का जो है तीव्र संप्रेषण।
देखो, कंप्यूटर के नेटवर्किंग से दो कंप्यूटर के मध्य डाटा का आदान प्रदान तीव्र तथा सुरक्षित रूप से होता है। इससे कार्य की गति तीव्र होती है और समय की बचत होती है। अब जब आपस में कंप्यूटर जुड़े रहेंगे नेटवर्क के थ्रू, तो हम जब कोई भी डेटा फाइल सेंड करेंगे तो वो जाहिर सी बात है कि आपका वो जो डेटा होगा, पहली बात तो सिक्योर रहेगा। क्यों सिक्योर रहेगा? क्योंकि वो नेटवर्क के थ्रू जुड़ा हुआ है आपस में, और वो स्पीड से जाएगा। स्पीड से इसलिए जाएगा क्योंकि वो कंप्यूटर आपस में क्या है, जुड़े हुए हैं। थर्ड पॉइंट क्या है, विश्वसनीयता, मीन रिलायबिलिटी। नेटवर्किंग में किसी भी फाइल की क्या होती है, दो या दो से अधिक कॉपियां अलग-अलग कंप्यूटरों पर स्टोर की जा सकती हैं। यदि किसी कारणवश एक कंप्यूटर खराब हो गया, असफल हो जाता है, तो वह डाटा दूसरे कंप्यूटरों से प्राप्त किया जा सकता है। इस प्रकार जो हमारा नेटवर्किंग होता है, नेटवर्किंग का ये ही प्रॉफिट होता है कि जो हम मान लो मान लो हमारे पास क्या है, फिर से एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ इस टॉपिक को, इस हेडिंग को। रिलायबिलिटी मीन विश्वस्तता क्या होता है। तीन हमारे पास कंप्यूटर हैं, ठीक है। अब हमको क्या करना है, हमको कोई भी डेटा है वो शेयर करना है। अब मान लो ये कंप्यूटर के जो डेटा है वो सब आपस में कनेक्टेड है, ठीक है। जो डेटा इसमें है नेटवर्क के द्वारा, ये भी इसमें वही डेटा है, थर्ड नंबर में भी वही डेटा आपको मिलने वाला है। क्यों? क्योंकि ये सब एक ही नेटवर्क से जुड़े हुए हैं। अब यहाँ पे हमारे तीन पर्सन हैं। फर्स्ट वाले पर्सन को इस कंप्यूटर पे रखा गया है, सेकेंड वाले को इस कंप्यूटर पे रखा गया है, थर्ड नंबर वाले को इस कंप्यूटर पे रखा गया है। बट क्या होता है, इसको एक फ़ाइल शेयर करना है किसी अन्य पर्सन को, सेकेंड नंबर जो कंप्यूटर है वो ख़राब हो जाता है, तो ये क्या बोलेगा कि भाई फर्स्ट नंबर जो हमारा पर्सन है उसको बोलेगा कि आप ये फाइल है, फाइल का नेम है, इस फाइल को ये ईमेल आईडी है, इस पे आप शेयर कर दो, ठीक है। अब अगर ये नेटवर्क में नहीं होता तो क्या ये शेयर हो पाता? नहीं शेयर हो पाता। तो नेटवर्किंग के थ्रू यही प्रॉफिट हुआ कि अगर आपका ये ख़राब भी हो जाता है, कंप्यूटर वर्क भी नहीं करता है, तो आप अदर पर्सन को बोल सकते हो। ऐसे अगर मान लो नेटवर्क में नहीं जुड़ा रहेगा, दो अलग-अलग जगह से कंप्यूटर रहेंगे, नेटवर्क में नहीं जुड़े हुए हैं, तो वो एक्सेस ही नहीं कर पाएगा, एक्सेस ही नहीं कर पाएगा तो शेयर भी नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया टॉपिक क्या था हमारा, कंप्यूटर का क्या-क्या जो है लाभ है, नेटवर्क के लाभ, कंप्यूटर के लाभ नहीं, नेटवर्किंग के लाभ यहाँ पे पूछा गया था। यहाँ पे देख लो टॉपिक, हाँ नेटवर्किंग की क्या क्या लाभ हैं, तो नेटवर्किंग आपको पता ही है। अब नेटवर्किंग का लाभ ये है कि हम रिसोर्स को शेयर कर सकते हैं। हमारे पास रिसोर्स अगर कम भी है तो हम अलग-अलग जगह से बैठ कर के एक ही रिसोर्स को यूज़ कर सकते हैं। डाटा को जो हम स्पीड में बहुत जल्दी हम शेयर कर पाएंगे। क्यों शेयर पाए, कर पाएंगे? क्योंकि दो कंप्यूटर आपस में जुड़े हुए हैं। विश्वसनीयता होती है, कंप्यूटर को हम अगर एक ख़राब भी हो गया तो नेटवर्क में और भी कंप्यूटर जुड़े हुए हैं, उसके थ्रू हम भेज लेंगे, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर बैकअप बना रहता है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक आपको लेक्चर नंबर थर्ड में मिल जाएगा, लेक्चर नंबर थर्ड में, तो उस पर आपको आगे के टॉपिक्स पढ़ने को मिलेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को thank you for watching this video.